देश की राजधानी दिल्ली वर्तमान समय में अनेक राज्जियों के प्रवासी मजदूरों का दूसरा घर बन गई है रोजी रोटी की तलाश में यहां आने वाले हजारों लाखों मजदूर यहीं के हुकर रह जाते हैं वे जुग्डी बस्तियों में अपनी गुजर बसर करने को मजबूर हैं दिल्ली के जसोला और जद्पूर इलाखों में ऐसी अनेक बस्तियां हैं इन में बसने वाले बच्चों को शिक्षा के प्रतिक जागुप करने का बीडा उठाया है दे ओरिजिन समठेने दिल्ली के जसोला मेट्पूर स्टेशन के पास ही एक ऐसी बस्ति है जहां दी ओरिजिन के कारेकरता बस्ति के बच्चों को पढ़ाने लिखाने का काम करते हैं मेरे नाम शारिट नदीम है और मैं 2007 में देली आया और मैंने 2009 में जाके ओरिजिन स्टार्ट किया था मैं और मेरे एक फ्रेंड अमन्दीप सिंह राहिल उसने हम दोनों दोस्तों ने ग्रेजिशन में जब हम लोगते हैं तो मुझे लगता है वो बहुत अगर यूसफुल नहीं रही है अपके एजुकेशन तो जो भी है यह लोग अंदर प्रिविलिज़ लोग है इनको अगर हम अपने एजुकेशन से इनको थोड़ा फाइदा पहचा सकते हैं तो हमारे लिए बहुत अच्छी बात होगी पता नहीं इतना इतना कर पाना लोग आपस में कांट्रीट करके करते हैं जी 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 खर्च में कुछ ऐसा कुछ फर्च लिए सिफ मैट बगारा का या स्टेशनरी का जो भी घर से तो किसी को अपनी जेव से सो पान सो या दो सो जो भी है वो देने में कोई जादा हो नहीं लगता है और दिल्ली आया थे तो हम लोगो घुमने का शौग भी था हम लोग जगा जगा घुमा करते थे हैं कुछ रैक पिकर्स भी हम लोगो करने में इंटेस्टेट हैं तो हम लोग ने एक बच्चे से शुरुवात किया पर दीरे दे करके और भी बच्चे बढ़ते गए हाँ बच्चों में काफी इंप्रूब्मेंट आया है जो बच्चे हाँ पे ना मैंने देखा वो इंथियास्टिक हैं वो पढ़ना चाहते हैं उनको मतब उनके पास रिसोर्से नहीं हैं काफी इंप्रूब्मेंट होई है थोड़े बहुत वर्ट जे लोग पढ़ने लगें जिनको इंग्लिश बिलकुल नहीं आती थी एबी सीरी जिन लोग ने साथ करी थी अभी वो कैट बैट राट थोड़ी बहुत ये रीडिंग क हम ने कुछ ऐसा ही नजारा देखा देश के राजधानी से जुड़े बियाबा में नई बसी इस बस्ती में एक भी सरकारी यह गैर सरकारी स्कूल नहीं पाया जाता है इन हालात को समझते हुए दा ओरिजिन ने यहां भी एक प्रात्मिक शिक्षा केंदर शुरू किया है त सागी साब यह बताईए कि आप यहां कब से काम कर रहे हैं हमारा संग्रिटन तब ही से एक्टिव हो गया था जब से हमने कॉंडिशन इसकी डाली थी शुरूआत की थी 2010 से और उसके बाद से कंटिनियंस हम लोग प्रोग्रिस में ही है और अभी थोड़ी से देर पहले आप ने यह बोला था कि पचास बच्चों से शुरूआत की नहीं हमने यह कहिए कि जिरो लेविल से शुरूआत की ठीक है और काफी मेहनत के बाद यह बच्चे हम तक पहुंचे हैं घर घर जाके उनको कहना कि चली आप हम आपके लिए जो कुछ भी हो सकता हम करेंगे और जितन कोर्डिनेटर और हम बात कर रहे थे उनके छोटे से प्रयास के बारे में जो उन्होंने जैप पुर मदनपुर्खाडर के पास ने छोटा सा ऐलाका अराख रियाना की जमीन से जुड़ा होला वो इन्होंने काम शुरू किया और हमें उम्मीद है कि आने वाले समय में उनका काम बहुत उपर पहुंचेगा और उनके इस प्रियास के बारे में मैं इतना ही कहूंगा और वो इस कहावत को सार्थक बनाते हैं अपनी जेव से पैसा लागा कर वो बच्चों को शिक्षा देनी की कोशिश करते हैं एज फ्यूट्स के लिए मैं मुहमद आसेफ वीडियो जर्नलिस्ट राजी सरकार के साथ दिल्ली दन्यवाद